नमस्कार, मैं हूँ कुमार गजेंद्र, JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है। अब हम बात करते हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal और raghav chadha, जो नंबर दो पर कभी हुआ करते, उन दोनों के बीच में अब भारी अदावत होती जा रही है। ये लड़ाई अब तेजी से बढ़ती जा रही है और हाल ही में raghav chadha जैसे arvindkejriwal जेल गए, वैसे ही या ईडी की छापेमारी हुई, वैसे ही अगले दिन raghav chadha का ट्वीट आ गया। हैरान कर देने वाली बात यह है कि आखिर ये ट्वीट raghav chadha की तरफ से किया किसने था, क्योंकि अब इसी बात को लेके जो हमारे सूत्र बताते हैं, raghav chadha ने इस पर भारी ऐतराज किया है कि मेरा आखिर ट्विटर हैंडल से कौन ट्वीट कर रहा है और इस तरीके की चीजें कौन कर रहा है। ये बहुत बड़ी बात अब सामने आई है कि raghav chadha जिस तरीके से विदेश में बैठे हैं और arvindkejriwal की गिरफ्तारी पर कुछ बोलने की स्थिति में नहीं है या कोई भी किसी भी तरीके की प्रतिक्रिया raghav chadha ने नहीं दी है लंबे समय से, उस हिसाब से देखा जाए तो raghav chadha और arvindkejriwal के बीच में जिस तरीके से ये मौन, मौन युद्ध शुरू हो चुका है, ये अपने अब चरम पर आता जा रहा है। हम आपको पहले ही बता चुके हैं, म-, सोशल मीडिया और मीडिया के अंदर ये अफवाह बहुत तेजी से फैल रही है कि raghav chadha अब अलविदा कह चुके हैं, अब पार्टी से उनका ज्यादा लेना देना रहा नहीं है। arvindkejriwal से भी उनका ज्यादा लेना देना नहीं रहा है, क्योंकि raghav chadha अब किसी भी रूप में arvindkejriwal को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। यही कारण है कि arvindkejriwal जब तक त्या-, जब तक बाहर थे, ईडी के शिकंजे में भी नहीं थे, तब तक arvindkejriwal की तरफ से raghav chadha के बारे में किसी तरीके की कोई बात नहीं कही गई थी। सबसे बड़ी हैरानी की बात जो जिससे ये बल मिलता है, जिससे ये बात पुख्ता होती है कि raghav chadha और arvindkejriwal के बीच में बहुत कुछ अब हो चुका है, जिसको सुलझा पाना अब बेहद मुश्किल नजर आ रहा है। हालाँकि, अ, जो पार्टी है, जो संगठन है, वो काफी कोशिशें कर रहा है। raghav chadha से कई बार कई लोगों ने संपर्क भी किया है और उनको समझाने की कोशिश की है, लेकिन अभी raghav chadha किसी भी रूप में ये रिस्क नहीं लेना चाहते हैं और वो अब arvindkejriwal को अलविदा कहने पर उतारू हो चुके हैं। इसके पीछे ये भी बात बताई जा रही है, जो सुनने में आ रहा है, राजनीतिक गलियारों में जो सबसे ज्यादा चर्चा है वो इस बात की भी चर्चा है कि raghav chadha जिस तरीके से बहुत महत्वाकांक्षी थे और जिस तरीके से बहुत तेजी से वो अपना स्थान पार्टी के अंदर चाहते थे, देखते ही देखते उनके स्थान को बहुत कमजोर कर दिया गया और अब raghav chadha मात्र आम आदमी पार्टी के लिए एक जो राज्यसभा के सांसद थे वही बनकर रह गए थे। इसके अलावा उन्हें यह भी नजर आ रहा था कि raghav chadha को बहुत जल्दी पार्टी भी धुतकार कर बाहर कर सकती है, क्योंकि raghav chadha को के खिलाफ काफी चीजें अब लगातार पार्टी के अंदर चल रही थी, जिसे झेलते झेलते अब raghav chadha पार्टी से लगभग किनारा कर चुके हैं और अब raghav chadha kejriwal के झांसे में नहीं आ रहे हैं, या के यूँ कहें कि kejriwal से अब वो एकदम से अलग हो चुके हैं। तो raghav chadha के आखिर ये सारी चीजें क्या है, क्योंकि raghav chadha आ, आप, आप इस बात को इससे भी बल मिलता है कि arvindkejriwal की जो अभी आ, कहा जाए कि एक तरीके से जो स्टार प्रचारकों की जो लिस्ट थी उसमें भी raghav chadha का कहीं भी नाम नहीं था। raghav chadha के बारे में कोई बात नहीं की गई, raghav chadha के बारे में कोई चर्चा भी नहीं की गई। पार्टी के अंदर एकदम से raghav chadha को दूध में से मक्खी की तरह निकालकर बाहर फेंक दिया गया था। तो ये, ये बात भी raghav chadha को बहुत नागवार गुजर रही थी। और अब जब arvindkejriwal ईडी की हिरासत में है, ईडी उन्हें रिमांड पे ले चुकी है, बहुत सारे राज से पर्दा भी उठने वाला है, क्योंकि के कविता भी अब ईडी की हिरासत में और दोनों को आमने सामने बिठा के कभी भी बात हो सकती है। तो इस वजह से raghav chadha को भी ये लग रहा था कि कहीं पर कहीं ना कहीं दाल में काला है और कभी भी सिकंजा जो ईडी का है वो उनके गिरवान तक भी पहुँच सकता है, जिस वजह से raghav chadha ने अपने आप को वक्त रहते आम आदमी पार्टी से अलग थलग कर लिया है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आखिर raghav chadha इतनी जल्दी इतना बड़ा कदम कैसे उठा सकते हैं, आखिर ऐसा कौन सा डर था जिस वजह से raghav chadha दिल्ली इंडिया छोड़कर निकल लिए अपनी नई नवेली पत्नी के साथ। तो ये एक बड़ी बात है, बड़ी चर्चा है इस बात पर हो रही है, क्योंकि raghav chadha ने जिस तरीके से राज्यसभा के, के लिए लड़ाई लड़ी, जिस तरीके से बंगले के लिए लड़ाई लड़ी, जिस तरीके से वो बार-बार विवादों में आते रहे, ये सारी चीजें अब raghav chadha के लिए बहुत ज्यादा असहनीय हो चुकी थी और raghav chadha को पार्टी लेवल पर, संगठन लेवल पर उसी तरीके से परेशान किया जा रहा था जैसे कभी एक समय पे कुमार विश्वास को किया गया था, जैसे जो पत्रकार थे आशुतोष उनको किया गया था, जिस तरीके से एक समय पर प्रशांत भूषण को पार्टी छोड़नी पड़ी थी, ऐसी ही स्थितियाँ परिस्थितियाँ अब raghav chadha के लिए पार्टी के अंदर बनती जा रही थी। बहुत सारी चीजों में raghav chadha से किसी तरीके का कोई डिस्कशन नहीं किया जाता था, raghav chadha को ज्यादा तवज्जो नहीं दे दी जा रही थी। और सबसे ज्यादा जो आ, कहा जाए कई नेताओं के बीच में और अरविंद kejriwal के बीच में जो फांस बनी, जो एक लड़ाई शुरू हुई, उसका कहीं ना कहीं जो बताया जाता है वो कारण था आतिशी मार्लेनो। आतिशी मार्लेनो जिस तरीके से बहुत तेजी से ऊपर आई, उनको आगे बढ़ाया गया अरविंद kejriwal के इशारे पर, उन्हें देखते ही देखते सारे मंत्रालय सौंप दिए गए। हैरान कर देने वाली बात यह भी है कि सौरभ भारद्वाज से भी कई मंत्रालय छीनकर आतिशी मार्लेनो को दिए गए और आतिशी मार्लेनो बहुत तेजी से आगे बढ़कर अचानक मनीष सिसोदिया की कुर्सी पर जाकर बैठ गई। तो मनीष सिसोदिया जो नंबर टू हुआ करते थे, अब पार्टी के अंदर एकदम से नंबर टू की कुर्सी पर आतिशी मार्लेनो आ गई थी, जिसे लेकर कई जो अपने आप को पार्टी के अंदर कद्दावर नेता समझा करते थे, उनके मन में कहीं ना कहीं टीस पैदा हो गई थी। और इसी टीस की जो सबसे बड़ी वजह बनी तो raghav chadha, ये सबसे बड़ा जो कुठाराघात हुआ वो raghav chadha के ऊपर हुआ। और raghav chadha इसी बात से नाराज होकर जब उनको उनकी बात को अनसुनी किया जा रहा था, संगठन में उनकी बात सुनी नहीं जा रही थी, arvindkejriwal उनकी किसी बात से इत्तेफाक नहीं रख रहे थे, इस ऐसे में raghav chadha को बहुत सारी बातें चुभ रही थी, बहुत समय से वो बर्दाश्त कर रहे थे और जब हद पार हो गई तो वो देश छोड़कर अचानक अपनी पत्नी के साथ देश से निकल गए बाहर और आजकल वो विदेश में रह रहे हैं। लेकिन अभी जो सबसे बड़ा विवाद है वो इस बात का है कि अब raghav chadha ये चाहते हैं कि पार्टी भी उनका किसी भी तरीके से इस्तेमाल ना करे और पार्टी के नाम पर संगठन जिस तरीके से जो, जो या इनकी जो आईटी जो टीम है वो भी उनके नाम का इस्तेमाल ना करे, क्योंकि अब raghav chadha जब अलग थलग हैं तो raghav chadha का यहाँ पर किसी तरीके का कोई इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। ये बड़ी वजह है और इस बात से raghav chadha काफी नाराज बताए जाते हैं, जिसका उन्होंने विरोध भी किया। हालाँकि पार्टी जो संगठन है वो आम आदमी पार्टी का, वो raghav chadha से लगातार संपर्क में है और कई कद्दावर नेताओं ने उनसे बात की है, लेकिन raghav chadha की नाराजगी लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि उनकी नाराजगी arvindkejriwal से है, ना कि किसी और नेता से है। दूसरा कोई नेता उनसे अगर संपर्क भी कर रहा है तो इसका भी raghav chadha को काफी बुरा लग रहा है, जिस वजह से ये बात, ये खाई जो इन दोनों के बीच में, वो अब और बढ़ती जा रही है। आने वाले समय में देखिए raghav chadha क्या करवट लेते हैं, किस तरीके से जाते हैं, पार्टी उनको मनाने में कामयाब रहती है, संगठन उनको मनाने में कामयाब रहता है, या ये लड़ाई और बढ़ेगी और raghav chadha अलविदा कहकर किस दिन उनका नोट आएगा और वो अपना यहाँ से निकल जाएँगे। बहुत बड़ी बात है। लेकिन आप सोचिए कि एक नेता जिसने अपना बहुत कुछ दिया पार्टी को, आखिर ऐसा क्या हुआ कि अचानक वो उसे ऐन चुनावों से पहले देश छोड़कर जाना पड़ा। पार्टी, संगठन, सरकार सबको छोड़कर निकलना पड़ा यहाँ से। बड़ी बात है, हालाँकि ऐसा कोई नया नहीं है, आम आदमी पार्टी में कई बड़े ऐसे नेता पार्टी से अलग हुए थे जिन्होंने चौंका दिया था कि क्या ये भी जा सकते हैं। जो फाउंडर मेंबर थे इस पार्टी के, वो भी छोड़कर चले गए, जा चुके हैं और अब अरविंद kejriwal अकेले पड़ चुके हैं और अकेले पड़कर वो ईडी की आज हिरासत में हैं। बहुत जल्दी वो तिहाड़ जेल के कैदी बनने वाले हैं। ये अपने आप में बड़ी बात है, देश का इतिहास रच दिया। देश के सत्तर साल के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ था कि कोई मुख्यमंत्री ईडी की हिरासत में चला जाए, कहीं पर तिहाड़ जेल में या हिरासत में या पुलिस की गिरफ्तारी में हो, गिरफ्त में हो, और वो मुख्यमंत्री के पद पर लगातार बना रहे। ये बेशर्मी की पराकाष्ठा है और ये एक राजनीतिक महत्वाकांक्षी आदमी की जो एक लेवल है उसको पार करता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि आज तक देश के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ था। ये सारे रिकॉर्ड जितने भी थे वो अरविंद kejriwal और उनके लोग बनाते जा रहे हैं। बहरहाल जो भी हो, raghav chadha को कैसे वापस लाया जाए, ये पार्टी की सबसे बड़ी चिंता का विषय आज के समय में बन चुका है। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।